Hello everyone, welcome to study with Annie. Study with Annie में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे एक्सटेंशन, ठीक है, रिवोल्ट का जो extension, spread of the revolt, कहाँ कहाँ सेंटर्स था, कहाँ कहाँ स्प्रेड हुआ रिवोल्ट, ओके, कहाँ से कहाँ तक, ये हम लोग देखेंगे। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, कोर्स ऑफ the revolt अगर हम लोग देखेंगे कि हम लोगों ने लास्ट टू लास्ट लास्ट जो हम लोग पढ़े थे उसमें हम लोगों ने देखा था कि जो मेरठ के जो सिपाही लोग थे, सिपाही लोग थे, उन्होंने क्या किया था कि आ गए थे वो लोग मुग़ल बादशाह के पास, ठीक है, मतलब नाम का कहने का मुग़ल बादशाह थे, उनके पास आके उन्होंने बोला कि आप हमारे मतलब लीडर बन जाओ। ओके, तो इन that case जो बहादुर शाह ज़फ़र है, इनिशियली वो राजी तो नहीं होते थे, लेकिन उनकी जो बेगम थी, बेगम ज़ीनत महल, ओके, ज़ीनत महल ने उनको कन्विंस कर लिया था कि लीडर बनने के लिए। लेकिन जो बेसिकली जो वो सिर्फ नाम के राजा थे, उन्होंने लेटर वगैरह बहुत सारे राजा महाराजा लोगों को भेजे, ठीक है, और पार्टिसिपेट करने के लिए, लेकिन मेन जो कमांडमेंट जो था वो जनरल वक्त खान के हाथ में था। ये है बहादुर शाह ज़फ़र और ये है जनरल वक्त खान, ठीक है, बख्तावर खान भी आप लोग बोल मतलब बख्तावर खान या वक्त खान, ओके। तो वो क्या किए, वक्त खान के अंडर में ही टोटल जो था कमांडर, मतलब कमांड था, ओके, और उन्होंने बरेली का ट्रुप्स जो था उनको भी उन्होंने साथ में मिला लिया था। देखिए, एक तो मुगल बादशाह का वीक पर्सनैलिटी था, ओल्ड एज बहुत ही जाके बहुत ओल्ड हो चुके थे, लीडरशिप क्वालिटी उन उसमें उनमें उतना था नहीं, दूरदर्शिता भी उनमें था नहीं, तो एकदम जो नर्व सेंटर है दिल्ली, जहाँ पे मुगल बादशाह है दिल्ली में, जहाँ पे जो सिपाही लोग हैं वो लोग आके जहाँ पे बोलते हैं कि आप हमारे लीडर बनो, तो at that point of time उसी जगह पे जो मुगल बादशाह है वो कमज़ोर है। देखिए, एक तो आप यहाँ पे मुगल बादशाह को देखिए, उनका जो एज है बहुत एजेड है, वो बहुत कमज़ोर है, लेकिन आप लोग जब बिहार वाले पढ़िएगा आर आ, मतलब कुंवर सिंह के बारे में, उन्होंने उन, उन वो भी इतने ही एज के थे, लेकिन उन्होंने अकेले सिंगल हैंडेडली मतलब सबसे ज़्यादा दिन तक ये रिवोल्ट को होल्ड करके रखे थे, ठीक है ना, मतलब क्या है उसमें लड़े थे अकेले सिंगली, और प्लस जाके बहुत सारे उनका जो है फैमिली मेंबर्स प्लस जाके और भी जहाँ जहाँ पे था वो कमांड उन्होंने संभाल लिए थे। लेकिन यहाँ पे जो बहादुर शाह थे ना, वो ऑलरेडी पेंशन में अपना गुजारा कर रहे थे और डरे रहते थे, ओके, और ब्रिटिशर्स से, तो अचानक से आके यहाँ पे बोला जाता है, उनको अप्रोच किया जाता है कि आप बनो, तो उनका भी एक मोटो आके कि चलो बुढ़ापे में अगर मेरा मेरा राजपाट फिर से हमको मिल जाता है तो इट्स ओके, इट्स गुड, ठीक है, वो उनका उनका अलग से। देखिए, यहाँ पे कहीं भी नहीं लगेगा आप लोगों को कि कोई एक ऑल इंडिया एक मूवमेंट चल रहा है, चलो इधर से कोई ट्रुप आ रहा है बंगाल का तो उधर से बिहार का आ रहा है, या फिर साउथ से आ रहा है, नॉर्थ से आ रहा है, इस तरह का नहीं मिलेगा। सब अपने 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 अपना जो गोल है अपने अपने जगह से ये ब्रिटिशर्स को हटाने के लिए व्यस्त हैं, ठीक है। यहाँ पे ऑल इंडिया गोल या कोई नेशनलिज्म बोल के आपको कहीं मिलेगा नहीं, ठीक है। यहाँ पे बहादुर शाह का क्या है कि उनको लगा कि ठीक है एंड ऑफ the time अगर हमको मिल जाता है, अपना राजपाट मिल जाता है तो चलो मेरा जो जो नेक्स्ट जो जनरेशन है उसको मैं वो ट्रांसफ़र कर सकूँगा अच्छे से। लेकिन क्या होता है, और फिर जाके देखिए ये जो मेरठ वाले जो थे उन्होंने जब वो जब आए थे उन्होंने मेरठ से बहुत सारा जो गोला बारूद प्लस जाके आर्म्स आर्मामेंट सब कुछ हड़प के वहाँ से लेके आए थे, लूटपाट करके लाए थे। लेकिन वो चलेगा कितना दिन, इन लोगों के पास अपना तो नहीं था, ठीक है, वो लोग वही जो पुराना जो वेपन्स है वही वो लोग यूज़ कर रहे थे। जितना भी है मिलिट्री में आदमी लोग जो है वो लोग क्या है ब्रिटिशर्स के अंडर में काम कर रहे हैं, उनका अपना कुछ था नहीं। प्लस जगह बहादुर शाह अगर कहने का खाली राज है, उनका अपना भी कोई सोल्जर वगैरह था नहीं, वो सब बैंड कर दिए ब्रिटिशर्स लोग, ठीक है। तो अभी क्या होता है, इनके पास लाठी भाला यही सब ट्रेडिशनल मतलब क्या है एरोज बोज ये सब रहते हैं इन लोगों के पास, इन लोगों के पास कोई सोफिस्टिकेटेड वेपन्स नहीं रहते हैं, ओके। तो एक टाइ एक टाइम के बाद ये सारा ख़त्म हो जाता है और ये लोग मतलब क्या है ना न, एकदम ये सुस्त हो जाते हैं कि किस तरह से करें। प्लस जाके अगर आपके पास वेपन्स नहीं है फिर भी आप दिमाग से भी युद्ध जीत सकते हो, लेकिन यहाँ पे उस तरह का जो कोऑर्डिनेशन था ना वो था नहीं। एनीवेज, तो क्या होता है देखिए मई में स्टार्ट होता है, मई में स्टार्ट होता है रिवोल्ट और सितंबर 1857 में आके जो है ना ये जो ब्रिटिशर्स थे निकोलसन, विल्सन, स्मिथ, ठीक है, चैम्बरलेन, ये सब क्या करते हैं दिल्ली को फिर से रिकैप्चर कर लेते हैं 1857 का सितंबर में। और बहादुर शाह जफर को क्या करते हैं उनको डिपोर्ट कर देते हैं रंगून पे, और जहाँ पे उनका 1862 में डेथ होता है, ठीक है। और एक बात है, बहादुर शाह जफर को जब अरेस्ट करते हैं, ये रिकैप्चर कर लेते हैं दिल्ली को, उनका आंखों के सामने उनका दोनों बेटे को ना मतलब शूट, मतलब एकदम शूट एट साइड कर, मतलब एकदम मतलब जो बोला जाता है ना कि ज़ीरो पॉइंट पे एकदम मार देते हैं उन लोग उन लोग को, है एकदम ज़ीरो गन पॉइंट पे एकदम हेड में उनको शूट किया जाता है उनके आंखों के सामने, ओके। तो ये जाके बहादुर शाह जफर का जो है चैप्टर कंप्लीट हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। यहाँ पे जो है ब्रिटिशर्स जो है फिर से रिकैप्चर कर लेते हैं दिल्ली को, राइट। Now Kanpur, Kanpur से जो लड़ रहे थे वो थे नाना साहेब। नाना साहेब कौन थे? Adopted son of Peshwa Bajirao two, okay. तो कानपुर देखिए डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स में आता था, ओके, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स में वो हड़पा गया था। तो नाना साहेब अपना हिसाब से लड़ रहे थे कि उनको जो है पेशवा से फिर से वापस मिल जाए, ठीक है। नाउ जब डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स मैंने पढ़ाया है डलहौजी, उसमें बहुत सारा पूरा डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स में लैप्स मैंने पूरा अच्छे से बताया है। वहाँ पे तीन चार कैटेगरी था डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स का, खाली एक ही नहीं कि एडॉप्टेड सन वाला है चक्कर। तो वहाँ पे आप लोग अगर नहीं देखे हैं ना, अगर आप लोग ये वीडियो पहले देख रहे हैं मेरा, तो आप लोग प्लीज़ वो वाला देखिए, आप लोग का टोटल डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के बारे में क्लियर हो जाएगा, राइट। नाउ ये नाना साहिब जो है वो लड़ रहे थे अपना जो है अपने कानपुर के लिए। उनका जो सपोर्ट कर रहे थे उनका लेफ्टिनेंट थे जो तांतिया टोप तोप थे और अजीमुल्ला खान थे, ओके। तो ये दोनों भी उनके साथ, देखिए हर जगह में आपको नहीं मिलेगा कि एक दूसरा पार्टिसिपेट कर रहा है। देखिए तांतिया टोप जो है वो ग्वालियर से लड़ रहे थे, ओके, लेकिन जो है ना यहाँ पे कानपुर में इनको भी सपोर्ट किए हैं, प्लस जाके आप झांसी को रानी को देखिएगा वहाँ पे सपोर्ट किए हैं, ठीक है। तो British commander sir Hugh Wheeler को क्या कर, ये दोनों जो है ना, मतलब ये तीनों, ये जो नाना साहेब है, तांतिया तोप है और अजीमुल्ला खान है, ये जो है ये लोग बहुत ज़्यादा पराक्रमी थे और ये क्या किए थे कि ब्रिटिशर्स को कुछ दिन के लिए जो है ना ब्रिटिश आर्मी को कैप्चर कर लिए थे, उनको इनका पल्ला भारी हो गया था और ब्रिटिशर्स का मतलब कम हो गया था, कमज़ोर हो गया था। और उस समय का ब्रिटिश कमांडर कानपुर में थे ना सर ह्यूग व्हीलर, उनको सरेंडर करना पड़ा था ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन जून को, ठीक है। लेकिन उन्होंने सरेंडर किया लेकिन उनको मार दिया गया, ठीक है। तो क्या करते हैं, इनको मार दिया जाता है, मतलब कि इनको ये जो ब्रिटिश है सर विग हुग व्हीलर को। लेकिन कुछ ही समय में क्या होता है, कानपुर को फिर से रिकैप्चर कर लेते हैं, सर कॉलिन कैम्बल आते हैं और उनको कैप्चर कर लेते हैं कानपुर को। और ये जो है नाना साहब, इनको भागना पड़ता है नेपाल और उसके बाद इनको कहीं देखा नहीं जाता है, नेपाल में वो चले जाते हैं। ओके, now Lucknow, Lucknow से कौन लड़ रहे थे? बेगम हजरत महल लड़ रही थी, क्योंकि देखिए लास्ट जो आप लोग पढ़े हैं annexation of Awadh, annexation of Awadh हुआ था, वो तो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स में नहीं आता था, एनेक्सेशन ऑफ मिस गवर्नमेंट के अंडर में इसको एनेक्स किया गया था, ठीक है, मतलब अवध को। तो जो लास्ट जो वजीद अली शाह थे तो उनको बताया गया था कि अच्छे रूलर नहीं है, ये सब मिस, मिस गवर्नमेंट का नाम दे दिया गया था, लेकिन वो अच्छे रूलर थे। ओके, तो क्या हुआ था कि उनकी जो माँ थी ना, ये बेगम हजरत महल अपना जो बेटा था माइनर सन विरजिस कादिर, विरजिस कादिर के लिए, विरजिस कादिर के लिए लड़ रही थी कि उनको अवध जो है वो मिल जाए। ओके, तो वो क्या की थी, उनका जो ज़मींदार थे और भी जो पीजेंट्स थे उनके साथ वो लड़ रही थी। हेनरी लॉरेंस जो थे, हेनरी लॉरेंस वो Revolt को सप्रेस करने का कोशिश किए करते हैं, लेकिन वहाँ पे एक बॉम्ब ब्लास्ट होता है जहाँ पे हेनरी लॉरेंस का डेथ हो जाता है। फाइनली क्या होता है, कॉलिन कैम्बल फिर से यहाँ भी आते हैं लखनऊ में। कॉलिन कैम्बल बार बार आप लोग को मिलेगा, वो उनका बहुत बड़ा हाथ है इस Revolt को सप्रेस करने के लिए। तो वो लखनऊ में आते हैं और सप्रेस कर देते हैं और बेगम हजरत महल जो वो भी भाग, वो भी भाग जाती है और नेपाल में जाके आश्रय लेती है, ठीक है। उसके बाद उनको भी देखा नहीं जाता है। तो क्या होता है कि कानपुर भी सप्रेस हो जाता है, फिर लखनऊ भी सप्रेस हो जाता है। ओके, झांसी, देखिए झांसी में रानी लक्ष्मीबाई जो थी विडोड थी, गंगाधर राव की विडो थी, ओके ना। तो वो लड़ रही थी अपना जो सन है, एडॉप्टेड सन उनका था, तो उनके लिए लड़ रही थी, क्योंकि झांसी जो था वो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के अंडर में आया था। ओके, तो वो तांतिया टोप उनको हेल्प कर रहे थे और तांतिया टोप के साथ वो लड़ रही थी बहुत ज़्यादा। पूरा Revolt में अगर देखिएगा तो वही थी जो मतलब एकदम एक औरत होके भी वो एकदम सोल्जर्स की तरह एकदम लड़ रही थी। और इनके बारे में बहुत सारे जो है ब्रिटिशर्स ने भी बोला है, जैसे ह्यूग रोज, उन्होंने भी बोला है कि जो झांसी की रानी थी वो मतलब लेडी होते हुए भी एक सोल्जर का डेथ, वो उनका डेथ हुआ था। ओके, तो क्या करते हैं, तात्या टोप के साथ वो कैप्चर कर लेते हैं ग्वालियर को, लेकिन थर्ड अप्रैल को क्या होता है ना 1858 को सर ह्यू रोज तात्या टोप को डिफीट कर देते हैं और झांसी को अटैक करते हैं और झांसी की रानी को कैप्चर कर लेते हैं। ओके, झांसी की रानी कैप्चर मतलब नहीं, मतलब झांसी को कैप्चर कर लिया जाता है और रानी ऑफ झांसी वो लड़ते हुए ग्वालियर में उनका डेथ होता है सेवनटीन जून 1858 को। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे सबका अपना अपना खुद का मोटो है, कोई भी एक ऑल ओवर ऑब्जेक्टिव, उनका कोई सेंट्रल ऑब्जेक्टिव नहीं है कि इसको हम लोग को ऑब्जेक्टिव मान के कोई नेशनलिज्म है, कोई ब्रिटिशर्स को भगाना है पूरा देश से, ऐसा नहीं है कुछ भी। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि सब अपना अपना पर्सनल जो इश्यूज है, पर्सनल जो ग्रीवांसेस है, उसके लिए वो, वो लड़ रही है। ठीक है ना। नाउ तात्या टोप क्या करते हैं, मैनेज करते हैं, भाग जाते हैं, लेकिन जंगल में भाग जाते हैं, लेकिन जब सो रहे थे उनका कोई फ्रेंड था तो वो बिट्रे कर देते हैं और जाके उनको पकड़ा देते हैं और तात्या टोप को क्या है ना हैंग कर दिया जाता है, उनका फांसी हो जाता है, रेबे मतलब उन्होंने रिवोल्ट किया था इसके लिए। तो यह झांसी का भी जो है कहानी खत्म हो जाता है। तो झांसी का क्या कहानी था कि उन डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के अंडर झांसी को, झांसी आया था और रानी लक्ष्मीबाई विडो थी गंगाधर राव का, और वो अपना जो एडप्टेड सन थी, सन था, उनके लिए वो लड़ रही थी। उनको कौन हेल्प किया था, तात्या टोप हेल्प किए थे, उनके साथ वो ग्वालियर को कैप्चर कर लिए थे, लेकिन जल्द ही जाके ह्यूग रोज जो है वो आते हैं और तात्या टोप को अटैक करते हैं और झांसी को कैप्चर कर लेते हैं। ठीक है, अटैक करते हैं और ग्वालियर को भी कैप्चर कर लेते हैं। झांसी एंड मतलब झांसी पे अटैक करते हैं और ग्वालियर को कैप्चर करते हैं और झांसी की रानी का डेथ हो जाता है सेवनटीन जून 1858 को, मतलब युद्ध में ही। ओके, मतलब जंग के मैदान में उनका डेथ होता है। तात्या टोप भाग जाते थे, लेकिन उनका जो फ्रेंड है वो बिट्रे करते हैं और उनको पकड़ जाते, वो पकड़ा जाते हैं और उनको फांसी हो जाता है। तो यहाँ पे झांसी का भी कहानी खत्म हो गया। ओके, now Bihar, Bihar के लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया है, ठीक है, तो वो आप लोग देख लीजिएगा। ऐसे यहाँ पे मैं थोड़ा सा बता देती हूँ। देखिए बिहार में जो है, जो रिवोल्ट को लीड किए थे वो बाबू कुंवर सिंह थे, वो जो आरा से, आरा के जगदीशपुर एक जगह है, गाँव है जगदीशपुर, तो वहाँ पे, वहाँ से बिलोंग करते थे और वही चीफ ऑर्गेनाइजर थे पूरा रिवोल्ट का। लेकिन कैसे, कहाँ से स्टार्ट हुआ था, क्या क्या हुआ था, अभी जो झारखंड का पार्ट है, ठीक है ना, अब जो बहुत सारा पार्ट है, तो टोटल बिहार और झारखंड में किस तरह से रिवोल्ट हुआ था और रिवोल्ट का कहाँ कहाँ क्या क्या हुआ था, कौन कौन लीडर्स थे, उसके लिए मैंने सेपरेट वीडियो बनाया है, आप लोग प्लीज़ उसको देख लीजिएगा। ओके, तो यहाँ पे थोड़ा टेबुलर फॉर्मेट में हम लोग देख लेते हैं जो जो हम लोग पढ़े। तो दिल्ली में जो है लीडर कौन थे, Bahadur Shah two nominal leader, main जो थे जनरल वक्त खान थे, जो British commissioner Nicholson, Hudson. Okay, Kanpur में नाना साहेब, फिर जाके यहाँ पे ब्रिटिश कमिश्नर जो थे कानपुर में कॉलिन कैम्पबेल और ह्यूग व्हीलर। ओके, लखनऊ में बेगम हजरत महल, लीडर थी, और कॉलिन कैम्बल और हेनरी लॉरेंस, ठीक है। झांसी में रानी लक्ष्मीबाई, यहाँ पे ह्यूग रोज, ग्वालियर में तांतिया टोप, यहाँ भी ह्यूग रोज कर दीजिएगा। इलाहाबाद बनारस में मौलवी लियाकत अली, ओके, जनरल नील, बरेली में Khan Bahadur Khan, Campbell and Eyre, okay. Then Gorakhpur में गजाधर सिंह, यहाँ पे इधर में उतना ज़्यादा कमिश्नर्स का नाम इंपॉर्टेंट नहीं है, जो जो लीडर्स इंपॉर्टेंट है वो मैंने दे दिया है। देखिए जो जो इंपॉर्टेंट है दिल्ली से पूछता है, ठीक है, दिल्ली से, कानपुर से, लखनऊ, झांसी, ग्वालियर, इलाहाबाद, बनारस, बरेली, ओके, बिहार। नाउ ये सब भी थोड़ा एक बार करके देख लीजिए। गोरखपुर में गजाधर सिंह, मथुरा में देवी सिंह, कदम सिंह, राजस्थान में जयदयाल जयदयाल सिंह, ठीक है, फैज़ाबाद में मौलवी अहमदुल्ला, बहुत सारे मौलवी मौलानाज लोग भी पार्टिसिपेट किए थे इसमें, ठीक है। नेक्स्ट जो है देखिए यहाँ इसमें भी थोड़ा सा देख लीजिए, फर्रुखाबाद जो है तुफजल हसन खान, बिजनौर मोहम्मद खान, मुरादाबाद अब्दुल अली खान, ठीक है। आसाम को कुछ पार्ट्स था कंड परेश्वर सिंह, उड़ीसा में आपका सुरेंद्र शाही, कुल्लू में राज प्रताप सिंह, ठीक है। तो इतना तक ये सारे हमने बता दिया आप लोगों को, ठीक है, कि कहाँ कौन से कौन से जगह। देखिए जो जो इम्पोर्टेंट था वो दिल्ली इम्पोर्टेंट है, दिल्ली में इम्पोर्टेंट है, फिर कानपुर इम्पोर्टेंट है, झांसी इम्पोर्टेंट है, ओके। तो ये ये इम्पोर्टेंट है, अवध इम्पोर्टेंट है, बिहार इंपॉर्टेंट है। तो ये सारी चीज़ डिटेल्स में पढ़ने का आपको ज़रूरत है, ये सारे मैंने बता दिया। दिल्ली में जैसे कि बहादुर शाह ज़फ़र और जो है जनरल वक्त खान, ठीक है, कानपुर में नाना साहेब, ठीक है, जाके फिर बेगम हज़रत महल अवध में, ओके, झांसी में झांसी की रानी, फिर जाके ग्वालियर में तात्या टोप, तो बिहार में बाबू कुंवर सिंह। तो ये सारा बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सबको आप लोग याद रखिएगा। बाकी जो भी मैंने बताया टेबुलर फॉर्मेट में एक बार देख लीजिएगा, एक दो बार देख लेने से क्या होगा कि आपको याद हो जाएगा, राइट। तो नेक्स्ट जो है उसमें हम लोग देखेंगे बिहार का सेपरेट वीडियो आ रहा है, तो बिहार को आप लोग देख लीजिए। फिर हम लोग जो है कॉन्सिक्वेंस के साथ ये टोटल कंप्लीट करेंगे, ओके। तो काइंडली आप लोग प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, आप लोग सब देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब करते नहीं हैं, तो मैं आप लोग से रिक्वेस्ट कर रही हूँ प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, इससे थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बना रहेगा और मुझे भी अच्छा लगेगा कि वीडियोस नेक्स्ट हम लोग हम बनाएं, ओके। I seriously हम आप लोग को हेल्प करना चाहते हैं तो okay, not only in history in all subject, लेकिन थोड़ा सा सब्सक्राइब कीजिए, थोड़ा सब्सक्राइबर बढ़ता है तो एक कॉन्फिडेंट भी बढ़ता है, okay. So thanks for listening, thank you, bye bye and take care.